रहुल गांधी रहुल गांधी रहुल गांधी रहुल गांधी कॉंग्रेस पार्टी कॉंग्रेस पार्टी हाँ यह देखे बड़ी बड़िया फोटो है यह यह अपने पोस्टर में लगा राकिये मैं इसको देख रहा हूँ ये मोधी जी और अने लंबानी जी जो गले लगे हैं बढ़िया पोटो है ये इसको थोड़ा उस साइट गुमा के दिखाओ ये हाँ देखिए सबसे पहले मध्यप्रदेश और राजिस्तान में कॉंग्रेस पार्टी चुनाव जी थी और सब ने कहा कमलनाज जी ने सिंधिया जी ने कहा कि ये कॉंग्रेस पार्टी की सरकार है मगर ये मध्यप्रदेश के युवाओं की, किसानों की, महिलाओं की, मजदूरों की, गरीबों की भी सरकार है और मैं यहाँ साफ कहना चाहता हूँ और मध्यप्रदेश का हर युवा, हर किसान इस बात को अच्छी तरह सुने और समझे मालिक आप है, मालिक युवा और किसान है और अगर कॉंग्रेस पार्टी, यह चुनाव जीती है अगर हम यहाँ, सब के सब, अगर हम यहाँ इस स्टेज पे खड़े हैं तो हम आपकी शक्ती के बल पर खड़े हैं हम इस बात को नहीं भूलते हैं और कॉंग्रेस पार्टी का कोई भी नेता, कोई भी कारे करता इस बात को ना भूले मालिक जनता है ग्यान जनता में है हमारा काम आपका ओर्डर सुनने का है हम वो चपनिंच वाली चाती उस सोच के लोग नहीं है मैंने ये किया, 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 ना चत्रिसगर मध्यप्रदेश राजिस्तान का कर्जा माफ राहूल गांदी ने नहीं किया कमलनाथ ने नहीं किया मध्यप्रदेश टेक किसान ने किया और आपकी शक्ति ने आपकी शक्ति ने कॉंग्रेस पार्टी को चुनाव जताया और आपकी शक्ति ने आपका कर्ज माफ किया हमने सिरफ आपकी शक्ति को जोडने का काम किया आपकी आवाज को सुनने का काम किया और आपका आदर किया और इसी प्रकार Congress का हर Chief Minister जाए वो कमल नाच जी हो जाए वो गेलोट जी हो भगेल जी हो मरिंदर सिंग जी हो नरायन स्वामी जी हो और आने स्वाले समय में एक के बाद एक एक के बाद एक प्रदेशों में Congress Party को चीफ पिनिस्टर आएंगे वो इस बात को नहीं भूलेंगे और अगर वो इस बात को भूलेंगे तो नया चीफ मिनिस्टर आ जाएगा और मैं खुशी से कहना चाहता हूँ देखिए मैंने दस दिन की बात की मैंने का देखिए किसान की आवाज है पुरे देश में किसान चिला कर कह रहा है कि हमें कोई तोफा नहीं चाहिए हमें कोई फ्री गिफ्ट नहीं चाहिए हम आपसे भीक नहीं मांग रहे है हमें सिरफ निया चाहिए और किसान ने हमें कहा और जो आप हमें कहते हो मैं कहता हूँ किसान ने हमें कहा कि अनिल अम्बानी को 30,000 क्रोर रुपे दिए निरभ मोधी को 35,000 क्रोर रुपे दिए मेहल चौकसी को 35,000 क्रोर रुपे दिए विजे मालिया को 10,000 क्रोर रुपे दिए ललित मोधी को हजारों क्रोर रुपए दिये हमारा कर्जा माफ क्यों नहीं होता है और हमने आप से कहा कि गबराईए मत सुनिए हमने आप से कहा गबराईए मत 11 दिन नहीं 10 कॉंग्रेस पार्टी की सरकार आएगी अब 10 गिनना एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौद दस और जैसे ही हमारी सरकारे आएं मैं आपको बता रहा हूं मैंने कमल जाची से एक शब नहीं बोला छे घंटे के अंदर कमल नाथ जी ने जो वाइदा किया था हमने जो वाइदा किया था वो हमने पूरा किया नरेंद्र मोधी जी घबराएं मैं समझ गया हूं नरेंद्र मोधी जी को डरा के आप कोई भी काम करा सकते हूं अब देखिए मैंने कहा मैंने कहा कि मत्यप्रदेश राजिस्तान में करदा माफ होगा नरेंद्र मोधी कहते हैं ठीक है भाईया मैं भी किसानों के लिए काम करता हूं लोग सवा में बीजेपी के एंपीज ने पांच मिनट ऐसे ताली बजाए दर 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 मैंने सोचा भाईया क्या कर दिया मतलब ये पांच मिनट जब्ढ़ दर जब्ढ़ सिंध्या यही बैटे वह टैं वहां पर मैंने पूछ उओwashक्या कर दिया इन्होंने है पांच मिनट पता लगा है taking 27 रुपए अरे भाई सदर रुपए दिन यह सद्रा रुपए सत्रा रुपे और वहां धड़ा धड़ता पिताली धड़ा धड़ताली धड़ा धड़ताली एक तरफ तीन लाक पच्चास हजार क्रोड रुपे हिंदुस्तान के पंद्रा सबसे अमीर लोगों का कर्जा माफ और इधर सत्रा रुपे और उसको फिर से डिवाइड करो तो एक व्यक्ति को साड़े तीन रुपे तीन रुपे पचास पैसा नरेंद्र मोधी ने दिया वारे वा क्या कमाल का काम किया अच्छा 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 अच् रक्षा मंत्राले का अपसर कहते हैं कि नरेंद्र मोदी ने राफाइल मामले में डाइरेक्ट बिना रक्षा मंत्राले को बताए प्रधान मंत्री ने फ्रांस की सरकार से सोधा किया रक्षा मंत्री का हर अपसर कहता है कि चोकीदार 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 अब कल रात को कल शाम को कल शाम को चोकीदार जी आते हैं लोगसवा में यू खड़े होते हैं और भाशन देते हैं एक गंटा पैटालिस मिनट और उस भाशन में नरेंद्र मोधी एक मिनट के लिए राफायल की बात नहीं करता डिफेंस सेक्रेटरी ने जो फायल में लिखा कि नरेंद्र मोधी ने पैरलल नेगोसियेशन किया और हिंदुस्तान की वायू से ना और हिंदुस्तान की रक्षा की नेगोसियेशन पुजिशन बिगाड़ी रद की उसके बारे में चोकिदार एक शब नहीं बोलता है मगर देखिए बाई और बेरों सच्चाई को नहीं चुपाया जा सकता है आप टीवी देखते हो 5 साल पहले नरेंद्र मोधी जी भाशन यो देते थे योकिदार ब्रस्ट अचार को मिठाओंगा आज नरेंद्र मोधी भाशन यो देते हैं कि कॉंग्रेस पार्टी को मिटा दूंगा अरे भाया कहा मिटाई मध्यप्रदेश में सरकार बन गई राजिस्तान में बन गई चतिसगर में बन गई दिल्ली में बनने जारी है और ये काम किस ने किया ये काम मैंने मध्यप्रदेश की जनता की बात की मगर ये काम मैं बता रहा हूँ आपको ये काम कॉंग्रेस पार्टी का कार्य करता आप बबर शेर हो बबर शेर हो आप लोग ये काम जनता को जोड़ने का काम और हमें यहाँ स्टेट पे लाने का काम कमल नाच्ची को चीफ मिनिस्टर बनाने का काम उस काम को आपने किया है और मैं कहना चाहता हूँ दोराना चाहता हूँ कमल नाच्ची को बताना चाहता हूँ और यह जो हमारे सब मंत्री बैटे हैं इनको भी बताना चाहता हूँ साफ बताना चाहता हूँ कि देखिए यहाँ पे 15 साल आर एसेस ने बीजेपी की सरकार ने प्रदेश को ब्यूरोक्राट्स के माधियम से ब्यूरोक्राट्स को कंट्रोल करके चलाया कॉंग्रेस पार्टी प्रदेश को ब्यूरोक्राट्स के बल पर नहीं चलाती है कॉंग्रेस पार्टी प्रदेश को पंचायती राज के माधियम से चलाती है कॉंग्रेस पार्टी अपने मंत्री के दर्वाजे चीफ मिनिस्टर के दर्वाजों को खोल कर जनता के थुरू और हमारे कारे करताओं के थुरू चलाती है और मैं शिकायद नहीं सुनना चाहता हूँ, कॉंग्रेस पार्टी एक कार्य करता, प्रदेश की जट्था, आपके लिए चीफ मिनिस्टर का दर्वाजा और हमारे सब मंत्रियों का दर्वाजा खुला मिलेगा, और जो हमारे लोकल बॉडी के नेता हैं, परधान, नगर पालिका के लीटर, आपको भी हम शामिल करके मध्य प्रदेश की सरकार चलाएंगे, क्योंकि यह प्रदेश आप सबका है, यह प्रदेश किसे एक संगटन का नहीं है, यह मोहन भगवज जी का प्रदेश नहीं है, ये मध्य प्रदेश के खर नागरिक का प्रदेश है और हम आपके आवाज शामिल करना चाहते हैं किसान कर्जा माफ सिर्फ एक पहला कदम था मैंने कहा है फूड प्रोसेसिंग यूनिट कोल्ड स्टॉरिज का हम जाल बिचाने जा रहे हैं हर डिस्ट्रिक्ट में किसान के खेत के बिलकुल पास फूड प्रोसेसिंग यूनिट अलू उगाते हो अलू के चिप्स की फैक्टर टमाटर उगाते हो केचप की फैक्टर सोयाबीन का तेल सोयाबीन उगाते हो सोयाबीन का तेल की फैक्टर सीधा आप जाके उसमें अपना माल बेचोगे मध्य प्रदेश को हम कृषिगा सेंटर बनाएंगे युवाव से कहना चाहता हूँ हमारे लिए पहला काम सबसे बड़ा काम आपको रोजगार देने का काम है हिंदुस्तान चाइना से मुकाबला कर सकता है मध्य प्रदेश चाइना से मुकाबला करेगा